Hi friends, online agriculture classes के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन एवं वंदन करता हूं। जैसा कि कॉमन यूनिवर्सिटी Entrance टेस्ट 2024 के सेशन में आप चलेंगे तो यहाँ पर आप देखिए एप्लीकेशन आवेदन आपका हो रहा है। इसी के परिप्रेक्ष्य में ये cuet pg का है, M Sc.Ag entrance, M Sc का पीजी लेवल का ये है application form correction की डेट। ठीक है, इसकी तिथि क्या है, कब ये एप्लीकेशन आवेदन कंप्लीट होगा और कब इसकी अंतिम तिथि है करेक्शन करने की और अब फीस जमा करने की, पूरी इसी में एग्जाम कब होगा, सारी प्रोसेस हम इसी वीडियो में इंक्लूड कर देंगे, जिससे आगामी बार-बार हमें आपको अवगत कराना नहीं पड़ेगा। ठीक है, चलिए तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ठंड बहुत लग रही है, कानपुर में ठंड तो बहुत है। आप लोग अपने वहां बताइएगा आप किस जिले से बिलोंग करते हैं और वहां का क्लाइमेट अभी क्या है। ठीक है, चलिए देखिए यहाँ पर National Testing Agency NTA has been mandated by Ministry of Education and UGC to conduct Common University Entrance Test for admission in to post postgraduate programs in central and other participating universities, institutions, organizations, anonymous colleges. ठीक है, cuet pg will be a single window opportunity to students seeking admission in the central universities or participating organization including state universities, deemed and private universities across the country. मतलब कहने का तात्पर्य है कि एनटीए जो आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट कराता है cuet का, यह एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसके माध्यम से आपको स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटियों में या फिर स्टेट यूनिवर्सिटियों में, डीम्ड यूनिवर्सिटियों में, प्राइवेट यूनिवर्सिटियां हैं जो कुछ जो इसके अंतर्गत cuet के अधीन आती हैं, ठीक है, और इसमें इसके और अन्य जो भी कॉलेज हैं इसमें एडमिशन के लिए ये अवसर प्रदान करते हैं। ठीक है, चलिए इस चीज को समझ लिए हैं। मतलब भारत में आपको ये सारे यूनिवर्सिटियों में एडमिशन के लिए सिर्फ एक एग्जामिनेशन देना होता है, उसी के आधार पर आपका एडमिशन हो जाता है। चलिए ठीक है, चलिए फर्स्ट ऑप्शन देखेंगे online submission of application form through website. Date यहाँ पर दिया हुआ है। डेट यहाँ पर देखेंगे 26 दिसंबर से लेकर के 26 दिसंबर 2023 से लेकर के 24 जनवरी 2024 तक एप्लीकेशन फॉर्म आपका रात्रि दस बज के पचास मिनट तक हो पाएगा। ठीक है, इस बात से क्लियर हो गई। अब इसके बाद आप देखेंगे last date of transaction successful transaction fees 25 जनवरी, 24 जनवरी तक आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद 25 जनवरी तक आप अपना फीस जमा कर पाएंगे। ठीक है, लेकिन मैं यहाँ पर आपको कहूंगा कि आपकी लास्ट डेट है 23 जनवरी, 23 जनवरी 2024। ठीक है, और मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, अब आप कहेंगे सर इसमें तो 24 जनवरी लिखा है। जी हाँ, 24 जनवरी लिखा है, सही बात है। देखिए लास्ट में क्या होता है, अंत जब तिथि होती है, अंतिम तिथि, उस समय आपका जो सर्वर होता है ये इशू कर जाता है, मतलब ज़्यादा जब इस पर ट्रैफिक आ जाती है तो ये इधर उधर, अभी बीच में ओटीपी नहीं आ रहा था, फिर हमने इनको मेल किया था, ट्वीट किया था, तो फिर इन्होंने हमें रिप्लाई दिया था। और बीएचयू बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी भी इसमें ऐड नहीं हुई थी, तो उसके लिए भी हमने मेल किया था, तो इन लोगों ने कहा, फिर हमें मेल आया था कि बीएचयू को ऐड कर दिया गया है, अब आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म सक्सेसफुली भर सकते हैं। तो ठीक है, जैसा कि हमने काफ़ी लोगों का एप्लीकेशन फॉर्म अपनी टीम के द्वारा भरवा दिया है। चलिए इसमें देखेंगे फीस ट्रांजैक्शन की ये प्रोसेस है, यूपीआई के माध्यम से भी कर सकते हैं। अब आइए हम अपने टू द पॉइंट पे आते हैं। Correction in particulars of applications form on the website only. कहने का तात्पर्य है कि ये जो cuet के ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से जहां से आपने रजिस्ट्रेशन किया है, लॉगिन किया है, एप्लीकेशन फॉर्म भरा है, उसी वेबसाइट के माध्यम से आपको इस फॉर्म में कोई भी गलती हो गई, किसी प्रकार की मिस्टेक्स हो गई, जैसे मान लीजिए आपने सेंटर इधर उधर भर दिया, ठीक है, अब वहां पर आप नहीं समय पर पहुंच पाएंगे, मौसम भी आपका इस प्रकार से अभी है, फिर आगे वैसे एग्जामिनेशन अब कब होगा इसके बारे में तो अभी आगे चर्चा करेंगे। तो सेंटर भर दिया, या फिर सब्जेक्ट मान लीजिए हमें एबीएम लेना है या एग्रीकल्चर का कोई अन्य पार्ट लेना है, horticulture, soil science, animal science लेना है या स्टैटिस्टिक्स लेना है, इस प्रकार से। तो हमने अगर मान लीजिए कुछ उसमें गलती भर दी तो इसमें आपका सुधार करने का एक अवसर प्राप्त होता है। अब कुछ लोग का ये कमेंट्स था कि सर हम यूआर से बिलोंग करते हैं, यूआर अनरिजर्व जनरल से बिलोंग करते हैं, ठीक है, यूआर जनरल। अब इन लोगों ने क्या किया, इनके पास ईडब्ल्यूएस नहीं है, कुछ लोगों के पास ईडब्ल्यूएस नहीं है, तो अब ये क्या करेंगे, ये लोग कह रहे हैं कि क्या इसको हम ईडब्ल्यूएस लगा सकते हैं? नहीं, देखिए जनरल की फीस बारह सौ रुपये कटी है, ईडब्ल्यूएस की फीस एक हज़ार कटी है, ओबीसी की फीस एक हज़ार कटी है, एस सी एस टी कम कटा है। फिर उसके बाद सबका सभी कैटेगरी वाइज अभ्यर्थियों का फीस अलग अलग कटता है, तो उसी आधार पर ये आपका चेंज नहीं हो सकता, ये कभी भी नहीं बदला जा सकता, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए अब दूसरी बात यहाँ पर कास्ट को लेकर के जाति प्रमाण पत्र, एक हम आपको नोटिस बता दें कि जाति प्रमाण पत्र जितने भी अभ्यर्थियों का बनता है, ठीक है, जो भी उसके दायरे में आते हैं, जैसे जनरल में जाति प्रमाण पत्र लगती नहीं है, तो आप लोग सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने जा रहे हैं तो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा एक कास्ट सर्टिफिकेट बनता है, जाति प्रमाण पत्र बनता है, उसको बनवा लीजिएगा, ठीक है। जैसे आप राज्य सरकार का आय जाति निवास बनवाते हैं, ठीक उसी प्रकार से आय जाति निवास, उसमें जाति प्रमाण पत्र आपका बनता है सेंट्रल गवर्नमेंट के अधीन, ठीक है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट वाला भी आपको साइबर कैफे से ही ऑनलाइन हो जाएगा, आप अपने नियर बाई साइबर कैफे से ऑनलाइन करा लीजिएगा, ठीक है। ये भी सप्ताह दिन में बन के आ जाता है, क्लियर। चलिए बशर्ते अब उसको आप आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, देखिए उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट वाला जो होता है उसमें total X Y Z English में लिखा रहता है, ठीक है, बस वही अंतर होता है। और राज्य सरकार वाला जो होता है, राजकीय उत्तर प्रदेश सरकार या फिर जो भी आपकी है, उसमें हिंदी में लिखा रहता है, बस यही अंतर होता है। सेंट्रल वाला इंग्लिश में लिखा रहेगा और हिंदी में राज्य वाला लिखा रहेगा, तो राज्य वाला अलाउ नहीं है। चलिए आगे देखिए, एडवांस सिटी इंफॉर्मेशन, आपको सिटी की इंफॉर्मेशन पहुंच जाएगी। वैसे तो आपने सिटी अपना चुनिंदा कर लिया है कि हमको ये वे सिटी एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते समय यहाँ पर हमको एप्लीकेशन आवेदन करते समय भर दिया है कि यहाँ पे हमें सेंटर एग्जामिनेशन देने के लिए इच्छुक हूँ। ये आपको कंफर्म हो जाएगा 4 मार्च 2024 को, ठीक है। सारे हम आपको अपने इंस्टा के माध्यम से, रील्स के माध्यम से हम आपको अवगत करते रहते हैं, ठीक है। चलिए 4 मार्च 2024 को ये कंफर्म हो जाएगा। फिर downloading of admit cards from NTA website, NTA के वेबसाइट के माध्यम से 7 मार्च को 2024 को प्रवेश पत्र अपना डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद नीचे देखें डेट ऑफ एग्जामिनेशन, परीक्षा कब से कब तक होगी, तो 11 मार्च 2024 से लेकर के 28 मार्च 2024 फर्स्ट सेकेंड पाली में आपकी फर्स्ट मीटिंग में, सेकेंड मीटिंग में इस प्रकार से आपका एग्जामिनेशन होगा, ठीक है। उसके बाद आंसर की आपको आ जाएगी 4 अप्रैल को, और इसमें शिफ्ट देखिए 1 घंटा 45 मिनट का शिफ्ट होगा, 105 मिनट का, ठीक है। 3 शिफ्ट में एग्जामिनेशन होगा प्रत्येक दिन, मतलब जो भी आप ये डेट होंगे इनके आरक्षित डेट में, तो उसी में आप ये एग्जामिनेशन कराएंगे, 3 शिफ्टों में कराएंगे, ठीक है।
अब टाइम ऑफ एग्जामिनेशन, समय क्या रहेगा, ये will be announced later on the website. Admit card के माध्यम से आपको जानकारी मिल जाएगी कि किस डेट में है, किस शिफ्ट में है, किस टाइम पे है, ठीक है। इसकी जानकारी आपको अनाउंस कर दी जाएगी। और यह ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर आप स्वयं किसी के भरोसे ना रहें, ठीक है। आप स्वयं भी इसको चेक करते रहिए कि इस पे क्या अपडेट आया है, क्या डेट बढ़ा है, क्या घटा है, क्या चीज़ रिक्वायरमेंट और मांग दिया, इस प्रकार की जानकारियां आप स्वयं भी लेना चाहिए, ठीक है। क्योंकि आप मास्टर्स एंट्रेंस एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं, अब यूजी छोटे बच्चे आप नहीं रहे हैं, ठीक है। अब आप एक जिम्मेदार नागरिक हो गए हैं, ठीक है। तो इसलिए ये सारा ब्यौरा आपको क्लियरफाई कर दिया गया। अब आपको जो भी क्वेरी होगी तो आप हमारे इंस्टाग्राम पर संपर्क कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।